मुनवर फारुकी बिग बॉस सत्रा के विजेता बन चुके हैं कई लोग सोशल मीडिया पर कमेंट कर रहे हैं कि शो का विनर फिक्स था अब मुनवर ने इसका जवाब दिया है अनुराग धोबाल ने भी शो से निकल कर कहा था कि विनर फिक्स है अंकीतिया मुनवर जीतेंग एसे में टीवी के लोगों को बिग बॉस चैसे शोस में जाना ही नहीं चाहिए बिग बॉस सत्रा जीतने के बाद मुनवर फारुकी ने इटाइम से बातचीत में कहा यार फिक्स विनर को इतनी सब चीजों से गुजरना पड़े तो वो फिक्स विनर नहीं हो सकता फिक्स व कामेडियन मुनवर फारुकी ने बिग बॉस सत्रा के बिनर की ट्रॉफी अपने नाम कर ली है उनकी जीत से जहां फैंस की खुशी का ठिकाना नहीं रहा वहीं दूसरी ओर सोशल मीडिया पर कई लोग इस बातचीत को पहले से फिक्स पता रहे हैं नेटीजन्स की ओर से मुनवर फारुकी अभिशेओ कुमार अंकीता, लोखंडे मनारा चोप्रा और अरुन माश्यटी का नाम शामल था टॉप टू में मुकाबला मुनवर और अभिशेओ के बीच था जिसमें विनर की ट्रॉफी मुनवर फारुकी ने अपने नाम की आपको बता दे कि शो के एक इस विनर के टैक पर अपनी प्रत्क्रिया देते हुए कहा मुझे नहीं पता मैंने हमेशा से यही सोचा था कि मेरे पास 50-50 का चांस है क्योंकि एक और मैं और दूसरी और अभिशेक जीत का हगदार था मुनवर ने शो में अपनी जर्णी पर बात करते हुए आगे कहा मैं मानता हूँ कि शो के दौरान मुझसे कई गलतिया हुई है हाला कि यह दर्शकों का प्यार ही था जिसने मुझे विजेता बना दिया मैं अपने दर्शकों के प्यार और सपोर्ट के लिए उनका आभारी हूँ आपको बता दे कि बिग बॉस सत्रा की ट्रॉफी हासल करने के बाद मुनवर फारुकी ने MC स्टैन फ्राजल खान और अन्य लोगों के साथ अपना 32 जन दिन सेलिबरेट किया जन दिन का केक काटते हुए उनकी वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हुई है मुनवर ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर करते हुए सल्मान खान को सपोर्ट और सला देने के लिए उनका धन्यवाद दिया गौर तलब है कि बिग बॉस 17 में बिशेक कुमार फर्स्ट रनर अप और मनारा चोपरा सेकंड रनर अप रही है फिल्मी जगत के ऐसी ही लेटेस अपडेट्स के लिए देखते रहें सहारा समय का डिजिटल प्लाटफॉर्म समय डिजिटल झाल